नवस्कार आप देखरे हो गुल्णम बीज अमरेकी राष्ट पती चुनाव में कौन जीतेगा टोनल टंप या जू बीडन इस पर तस्विर भली अब तक साप नहीं हुई लेकिन एक बात बिलकुल साप है कि सोने के बाव में भारी बदलाव आएगा आपको बता दे कि भारत में सोने का बाव अंतराष्ट बासार पर निर्बर रहता है ऐसे में अगर अंतराष्ट बासा में कोई भी बदलाव आता है तो इसका सीधा असर भारती बासार पर भी पर दिखने को मिल सकता है विसे सग्यों का करना है कि टोनाल टरंप जीते या जो बाइडन दोनों ही स्तिती में सोने में भारी बदलव आ सकता है वह हिंदुस्तान अकबार को केडिया एडवाईजरी के डायेक्टर अजे केडिया ने बताया कि भारती बासार में सोना अभी 1100 रुपे प्रती 10 क्राम चल रहा है अमरेकी चिनाओं के बाद इसमें और भी भारी बदलाव आ सकता है कमोडिटी बासार के कारोबारी अजे केडिया के मताबिक त्योरी सेजन में घरेलू मांग बढ़ी है ऐसे में अगर एक साल यानि की अगली दिवाली तक लख से रखे तो सोने के बाव में भारी तेजी आ सकती है अनुमान के मताबिक आने वाले साल यानि की अगली दिवाली तक सोना कम से कम साथ हजार से उपर तक जा सकता है अजे केडिया के मुताबिक अगर जो बाइडन चुनाव जीत जाते है तो सेबासा में दबाओ पड़ेगा ऐसा इसलिए क्योंकि ट्रम्प की हटने से अमरीका में जो भी यूजनाय चल रही है या जिन पर काम होना है उन्हें लेकर अनिस्चिता बढ़ जाएगी बाइडन प असार में भी उतल पुतल हो सकती है यानि की कारूबारियों का सीधा अनुमान है कि जो बाइडन जीते या डोनाल ट्रम्प सोने के भाव में तेजी आ सकती है सोने का बाव सांट जार से उपर तक जा सकता है लेकिन अबेकि बात करें तो पिछले कुछ दिनों में सोने में गिराउट आई है वही अगर आप दंतेरस और दिवाली के मौके पर सस्ते में सोने की अबुसंग करिदना चाते हो लेकिन बाव ज्याद होने से खरीदारी नहीं कर पा रहे तो अब आप सस्ते में गुर्ड प्लेटिड या फैसन जोलेरी बहुत ही कम किमत में खरीद सकते ह यहाँ पर कई सारे प्रोडेक्ट देखए है जिनकी किमत काफी कम है और यह अबुसंग सोने की अबुसंग की तरह ही दिखते है अगर आप इन अबुसंग को खरीदना चाते हो तो नीचे लिंक दिखए है वही अगर आप भी चाते हो कि भारत सरका सोने और चांदी की खरी के लिए तुरंती कुर्ण बीस को सब्सक्राइब कर दे कि हम यहाँ पर रोजान सुने और चांदी की पाओ सीधे सराप बासार से देते हैं मिलते हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जहिंद